अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। आज मैं फिर एक प्रोडक्ट का रिव्यू और Unboxing लेकर आई हूँ। आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करूँगी वो है rivajuk की कुछ चीज़ें जो मैंने कुछ दिन पहले ऑर्डर की थी। इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस वीडियो और बेल आइकन को प्रेस करें और मेरी इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you so much. अब हम इस प्रोडक्ट को खोलेंगे। ये मैं ज़रा चेक कर रहा हूँ कि इसके अंदर कोई चीज़ कट ना जाए। ये अभी हम खोलेंगे इसको। अब हम देखते हैं कि इसके अंदर से क्या क्या निकलता है। ये सबसे पहले तो एक स्लिप निकली थी जिसके ऊपर सारी डिटेल्स लिखी हुई थी, किसने ऑर्डर किया, कहाँ से ऑर्डर किया, क्या क्या चीज़ें ऑर्डर की, एड्रेस, ये वो सारा कुछ इसके ऊपर लिखा हुआ था। उसके बाद ये इन्होंने बहुत अच्छे से, बहुत केयरफुली इस सारे पार्सल को इन्होंने पैक किया हुआ था ताकि कोई भी चीज़ ख़राब ना हो, कोई भी चीज़ टूटे ना। बड़े अच्छी इनकी पैकिंग थी। इस इनकी इस पैकिंग को मैं टेन आउट ऑफ टेन ज़रूर दूँगी, बल्कि ज़्यादा ही देना चाहूँगी, क्योंकि इन्होंने अपने प्रोडक्ट की सेफ्टी का जो ख्याल रखा वो बहुत अच्छे से किया। अब मैं खोल के आपको दिखाती हूँ कि इसके अंदर से क्या क्या निकला। ये हमारा पार्सल जो है वो खुल चुका है, सारी इसकी Unboxing हो चुकी हुई है। अब ये देखें, ये एक मैंने eyelash curler मंगवाया था, एक लिप ब्रश मंगवाया था और दो मैंने आई शेड मंगवाए थे। इनके जो डस्ट हैं, sparkling dust वो थे, एक सिल्वर में था और एक गोल्डन कलर में था। ये देखिए, सबसे पहले मैं इनको आपको इनका लिप ब्रश दिखाऊं। ये कितना ज़बरदस्त ब्रश है, इसके ब्रिसल्स बहुत ही अच्छे हैं, आप इससे बहुत अच्छे से लिपस्टिक लगा सकते हैं। मुझे इसकी ब्रश और इसकी जो है क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। मैं रिकमेंड करूँगी कि प्लीज़ आप लोग भी ऑर्डर करें। इसकी कोई ज़्यादा कीमत नहीं थी, ये मुझे ऑफ पे भी मिला था, लेकिन वैसे भी ये दो ढाई सौ का था और ऑफ पे मुझे डेढ़ सौ का मिला था। इसको मंगवाएं और यूज़ करें, ये बहुत अच्छी चीज़ है। उसके बाद ये मैंने एक मंगवाया था हेड बैंड, फेशियल्स और क्लींजिंग वगैरह के लिए यूज़ करने के लिए। ये भी बहुत अच्छा था, इसका स्टफ़ बहुत अच्छा है, सॉफ्ट और तौलिए की तरह का अच्छा स्टफ़ है, बहुत ज़बरदस्त है। मैं आप लोगों को ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि प्लीज़ आप लोग इसको ऑर्डर करें और इसको यूज़ करें। और इसका साइज़ भी बहुत अच्छा है। ये हर तरह के हेड साइज़ पे आ सकता है। बड़े अच्छे से कवर करेगा आपके बालों को और आपके बालों के ऊपर प्रोडक्ट लगने से बचाएगा और आप इजीली अपना फेशियल और क्लेंजिंग वगैरह कर सकेंगे। ये बेबी पिंक कलर में था, इसका कलर भी बहुत प्यारा था, इसका स्टफ़ बहुत प्यारा था, सॉफ्ट और बहुत मज़े का था, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं एक दफ़ा फिर आपको कहूँगी कि प्लीज़ इसको ऑर्डर करें। अब हम जो नेक्स्ट चीज़ दिखाने जा रही हूँ मैं आपको, वो है इनके आई लैश कर्लर। ये देखें, इन्होंने इसको बड़े अच्छे से पैक किया हुआ है और उसके साथ इसका एक और रबड़ दिखाई है, सॉरी भेजी है, ताकि अगर एक ख़राब हो जाए तो आप इसको फेंके नहीं बल्कि आप दूसरी रबड़ को इसके अंदर डाल के यूज़ कर सकें। ये पीछे इसकी डिटेल्स दी हुई हैं कि आपने इसको कैसे यूज़ करना है। इसने इन्होंने बहुत अच्छे से इसको पैक किया हुआ है, इतना इजीली ये खुल नहीं रहा था। ये मैंने इसको सीज़र से काटा फिर ये खुला। अभी मैं आपको इसको खोल के भी दिखाती हूँ। ये देखें, ये नहीं मेरे से खुला। मैंने काफ़ी कोशिश की कि हाथ से खुल जाए लेकिन नहीं खुला। बहुत अच्छे से इन्होंने पैक किया हुआ है इसको। ये देखें, ये इसकी इन्होंने ये आगे ये होल्डर भी लगाया हुआ है ताकि ये इसकी ग्रिप जो है ख़राब ना हो और आप यूज़ करने के बाद इसको वापस इसके होल्डर में रख सकते हैं। और ये देखें, ये जो इसकी रबड़ है ना, आप इसको चाहें तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं जब ये ख़राब हो जाए। बहुत ज़बरदस्त इनका आई लैश टर्नर है, मुझे बहुत अच्छा लगा। टर्नर कहें या कर्लर कहें, दोनों जो कह सकते हैं। मैं आपको ये भी रिकमेंड करूँगी कि आप प्लीज़ इसको भी मंगवाएं, बहुत काम की चीज़ है। ये भी मुझे कोई वन फिफ्टी रुपीज़ तक मिला है और इनका headband भी मुझे तकरीबन कोई डेढ़ सौ तक मिला है, कोई ज़्यादा का नहीं था। ये टोटल पार्सल जो था मेरा इक्कीस सौ में मुझे मिला है डिलीवरी समेत, जिसमें एट एटी टू के का ये एक sparkling dust था और बाकी दो चीज़ें ये थी और बाकी तीन चीज़ें दूसरी थी। अब मैं आपको इनको भी खोल के दिखाऊंगी। ये सबसे पहले मैं आपको तीन नंबर वाला खोलूंगी, इसके अंदर से देखते हैं कौन सा कलर निकलता है, क्योंकि मैंने एक सिल्वर और एक गोल्डन किया था। ये सिल्वर है, इसका स्वैचेस भी मैं आपको दिखाऊंगी और मैं आपको दिखाऊंगी कि इसकी कितनी ज़बरदस्त इसकी थिकनेस है और ये कितने अच्छे से ये लगता है और इसकी पिगमेंटेशन बहुत अच्छी है। बहुत ही मुझे पसंद थे, मैंने बाज़ार में देखे थे लेकिन मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किए क्योंकि एक तो इनका ऑफ चल रहा था, दूसरा ओरिजिनल और फेक में कोई इशू नहीं होना था, ओरिजिनल ही मिलना था इनकी वेबसाइट से। ये मेरे से खुल नहीं रहा था, अभी मैं आपको थोड़ी देर में दोबारा दिखाती हूँ। अब ये मेरी सारी चीज़ें जो मैंने ऑर्डर की थी, मैं आपको एक दफ़ा इनका सार दिखाती हूँ दूर से।
ये मैं खोलने के बाद आपको दोबारा दिखा रही हूँ। ये सिल्वर कलर में है, आपको लाइट की वजह से थोड़ा सा समझ नहीं आएगी। मैं इसकी लाइट को भी थोड़ा सा फोकस करती हूँ। और ये जो दूसरा सेवन नंबर है ये गोल्डन कलर है। एक और इनका गोल्डन कलर है, वो आप यूज़ करें तो वो मल्टी कलर का इफेक्ट देता है। मैंने अपनी तरफ से वही मंगवाया था, लेकिन ये दूसरे वाला गोल्डन आ गया, लेकिन अब मैं नेक्स्ट दोबारा वो मंगवाऊंगी। देखिए ऊपर इसके एक छोटा सा स्टिकर लगा हुआ है ताकि इसके ऊपर से इनका जो सुराख है उनके अंदर से निकल के प्रोडक्ट ज़ाया ना हो। बहुत ही अच्छे से इन्होंने इसको पैक किया हुआ है। ये मैंने अभी इस तरह ऊपर से ही दिखा रही हूँ, लेकिन अगर आपने यूज़ जब यूज़ करना है आप इसको इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं। और इसका ये जो होल्स वाला कवर है आप इसको भी रिमूव करके ब्रश की मदद से भी एप्लीकेट कर सकते हैं ताकि आपका ज़्यादा प्रोडक्ट आपको जितना चाहिए उतना मिल सके। मैं आपको दिखाती हूँ इसका पिगमेंट कितना अच्छा है। ये मेरा थोड़ा सा मैंने कम लिया था इसलिए इसका पिगमेंट इतना ज़्यादा आपको फील नहीं होगा, लेकिन फिर भी आम उससे बहुत ज़्यादा है। आप इसको सीलर के साथ यूज़ करें तो ये बिल्कुल लॉन्ग लास्टिंग है और ज़रा भी कहीं नहीं जाएगा। ये बहुत ही अच्छा इसका पिगमेंट है, बहुत अच्छा कलर है। मुझे इतना अच्छे पिगमेंट वाले मार्केट में और कहीं पे भी नहीं मिले। देखिए इसका पिगमेंट अभी ये सिल्वर का सही से प्रोडक्ट आया था। ये देखें कितना खूबसूरत इसका, कितना हैवी अच्छा सा पिगमेंट है इसका। आप इसको चाहें तो ये जैसे मैंने गोल्डन को कम यूज़ किया, आप कम करके भी यूज़ कर सकते हैं, और सिल्वर की को जैसे मैंने ज़्यादा यूज़ किया वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। आप देखें खुद ही जज करेंगे कितना अच्छा इसका पिगमेंट है और कितना ज़बरदस्त इसका वो आ रहा है, शिमर आ रहा है। मैं आपको लाजमी ये रिकमेंड करूँगी कि ये इनके जो डस्ट स्पार्कल sparkling dust है सॉरी, ये आप ज़रूर मंगवाएं। ये बहुत ही अच्छे हैं, बल्कि इनकी सारी प्रोडक्ट मुझे तो बहुत अच्छी लगी हैं, कोई एक भी ऐसी नहीं है कि जिसको मैं कहूँ ये अच्छी नहीं है।
और इनकी बहुत रीज़नेबल प्राइस है, कोई फेक नहीं है, कोई इस तरह का इशू नहीं है कि आप इसको अफोर्ड ना कर सकें। हर तरह के लोग इसको अफोर्ड कर सकते हैं और मेरी तरह के बिगनर लेवल के जो लोग हैं वो तो इसको बड़े अच्छे से अफोर्ड कर सकते हैं। और बड़े, क्योंकि बिगनर लेवल पे आप अगर महंगी चीज़ें लेंगे और आपको लगानी नहीं आएंगी तो आप तब भी चीज़ें ज़ाया कर रहे होते हैं। तो इसलिए मैं यही कहूँगी कि आप इसको मंगवाएँ और इसको यूज़ करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी प्रोडक्ट सॉरी आपको रिवाज की प्रोडक्ट्स कैसी लगी और आपका मेरी रिव्यू कैसा लगा। और मुझे नेक्स्ट भी बताएं कि मैं नेक्स्ट किस चीज़ का रिव्यू लेके आऊँ, कौन सी चीज़ आपके लिए मंगवाऊँ और आपको बताऊँ कि मुझे अपना पार्सल, मुझे अपना ऑर्डर कैसा लगा था। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।